नमश्कार दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बहुत इंपॉर्टिट विश्य पर बात करने वाले हैं अगर हमें इस बारे में नहीं पता होगा तो हम बहुत कुछ खो सकते हैं हर इंसान के जीवन में ये घटित होता है लेकिन आप इस बास से अंजान हैं कि इसका रिजल्ट क्या होगा आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ कि अगर आपका खुद का मकान है तो आपको क्या सहना पड़ सकता है अगर आपके लिए शनी सही दिस्टी नहीं डाल रहे हैं तो आपके जीवन में कटनाईयां आ सकती है तो आपको इसका क्या उपाई करना चाहिए और किस उम्र में आपको अपने मकान को बनाना चाहिए सारी बातों के बारे में मैं आज आपको बताने चाह रही हूँ आप इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा आपको बहुती महपतपूर्ण सूशना मिलने वाली है दोस्तों हमारी लगन चार्ट में लगन कुंडली में 12 भाव होते है शनी के अलग-लग भाव में बैटने से हमें मकान बनाने का अलग-लग रिजल्ट मिलता है मैं आपको बताऊंगी कि आपको मकान बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए और अगर बनाना चाहिए तो किस उम्र में बनाना चाहिए ताकि आपको शनी के अच्छे रिजल्ट मिल सकें आप शनी की बुरी दिश्टी से बस सको दोस्तों इस टॉपिक की मैंने अलग-लग वीजियो बनाई है बारा भाव की अलग-लग वीजियो हैं आपकी शनी देव, आपकी कुनली के किस भाव में बैठे हैं आप उस भाव को लेकर वीजियो को एंड तक जरूर देखिएगा आपको रिजल्ट अवश्य मिलेगा दोस्तों हर व्यक्ति के लिए रोटी कपड़े का जुगाड होने के बाद मुखे वज़ा सिर्फ मकान की रह जाती है रोटी से पेट भर जाएगा, कपड़े से तन ढख जाएगा लेकिन सुरक्षित जीवन जीने के लिए हर छोटी या बड़े मकान की आवशकता प्रतेक व्यक्ति को होती है मकान बनाना असान नहीं होता है बहुत से व्यक्ति धन का अभास होने की कारण मकान नहीं बना पाते हैं और कुछ व्यक्ति जोड़कर या फिर पैत्रिक संपत्ती से मकान जरूर बनवा लेते हैं दोस्तो आपके मकान का संबंध आपकी कुर्णी में बैठा शनी निधारित करता है शुब और अशुब रिजाइड भी उसी के अकॉर्डिंग मिलते हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर शनी आपके ग्यारवे भाव में बैठे हैं तो आपको क्या करना चाहिए दोस्तो इस भाव में शनी के हुने पर आप अपना मकान बनवा सकते हो लेकिन 55 वर्ष की आयू के पश्चात ही आपको अपने मकान का निर्मान करवाना चाहिए लेकिन कभी भी दक्षन मुखी मकान ना बनवाए नहीं तो आपको गंबीर रोक का सामना करना पड़ सकता है और अगर आप पहले ही घर बनवा चुके हो या फिर दक्षन मुखी मकान है तो आपको अपने वजन के बराबर कोईला खरीद कर शनीवार के दिन संद्या के समय शाम को पानी में जरूर बहाना चाहिए साथी साथ अपने घर के इशान कॉनर पर कोई भी समान ना रखिए वहां के साप सफाई जरूर रखिए और शाम के समय वहां पर शुद्ध देसी घी का दीपक जरूर जलाए अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें धन्यवाद दोस्तों